आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है, मानव एवं चिंपांजी में समान उत्पत्ति दिखाई देती है। तो दोस्तों, हमें यहाँ पर निम्नलिखित चार विकल्प दिए गए हैं और हमें इन विकल्पों में से बताना है कि किसके आधार पर उनमें समान उत्पत्ति दिखाई देती है। पहला दिया गया है गुणसूत्र संख्या द्वारा, दूसरा दिया गया है दंत सूत्र द्वारा, तीसरा दिया गया है कपाल गुहा द्वारा और चौथा और आखिरी दिया गया है द्विनेत्री दृष्टि द्वारा। तो दोस्तों, अगर हम पहले विकल्प की बात करें, यानी कि गुणसूत्र की संख्या द्वारा, तो दोस्तों जो मानव होते हैं, ठीक है, मानव में कितने गुणसूत्र होते हैं? छियालीस, यानी कि तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। और जो चिंपांजी होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं? चिंपांजी, उनमें अड़तालीस गुणसूत्र होते हैं और इस आधार पर उनमें समानता समान उत्पत्ति नहीं दिखाई देती है। दूसरा दिया गया है दंत सूत्र। तो दोस्तों जो मानव होते हैं, ठीक है, मानव का, वयस्क मानव का दंत सूत्र क्या होता है? इक्कीस तेईस अपॉन इक्कीस तेईस, ठीक है। तो दोस्तों यह इस प्रकार होता है, दो और एक तीन और दो पाँच और तीन आठ, ठीक है, आठ बटे आठ इंटू दो, तो सोलह और सोलह बत्तीस दांत इनमें पाए जाते हैं। और जो चिंपांजी होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं? चिंपांजी, उनका भी दंत सूत्र मानव के समान होता है, ठीक है, किसके समान होता है? मानव के समान, जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं। अतः इसके आधार पर हम उनमें समान उत्पत्ति दिखाई देती है। तीसरा दिया गया है कपाल गुहा। तो दोस्तों जो मानव की कपाल गुहा होती है उसकी क्षमता लगभग 1300 से 1600 सीसी, ठीक है, क्रेनियल कैपेसिटी होती है, यानी कपाल गुहा की क्षमता होती है। जबकि जो चिंपांजी होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं? चिंपांजी, उनकी कपाल गुहा की क्षमता कितनी होती है? साढ़े चार सौ से चार सौ पचास से पाँच सौ सीसी होती है, ठीक। अतः इसके आधार पर भी उनमें समानता नहीं दिखाई देती है। और चौथा और आखिरी विकल्प दिया गया है द्विनेत्री, द्विनेत्री दृष्टि। तो, तो दोस्तों द्विनेत्री दृष्टि जो होती है यह मानव में पाई जाती है, जबकि चिंपांजी में यह क्या होती है? कम विकसित होती है या अनुपस्थित होती है। अतः यह भी हमारा गलत उत्तर है, इसके आधार पर भी हम उनमें समान उत्पत्ति नहीं दिखाई देती है। तो दोस्तों हमने देखा कि चारों विकल्पों में से जो दंत सूत्र द्वारा है उसके द्वारा मानव का दंत सूत्र और चिंपांजी का दंत सूत्र मानव के समान होता है, इस आधार पर उनमें समान उत्पत्ति दिखाई देती है। अतः हमारा दूसरा विकल्प हमारे प्रश्न का सही उत्तर है। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।